जैसा आप देख सकते हो मेरे पंचेस में बहुत जान है और कुछ तरीके जरूर है जिनसे आप अपना पावर बढ़ा सकते हो। अब पहली चीज जो आपको सीखना होगा है घुमाव। पंच में पूरा बदन घुमा के लगाना होगा जिससे पूरा जोर लगा पाओ। अक्सर ये होता है। हाथ के मुक्के, इसमें पावर नहीं होता, आपको पूरा घुमा के बैक को चीरते हुए मारना होगा और आप घुमाव के कारण जोर देख सकते हो। तो कमर घुमाओ, वजन लगाओ, चाहे जो पंच हो, और इससे आपको पावर बेहतरीन मिलेगा। और जैसा मैंने कहा आपको बैक को चीरते हुए मारना होगा, तो यहां बैक को रखने के जगह ऐसे मुझे बैक को चीरते हुए मारना होगा और जब बैग में घुस जाऊंगा इससे पावर बढ़ जाएगा, बिल्कुल ऐसे। और एक जरूरी चीज है, आपने आराम में रहना है। अक्सर लोग पंच करते समय जोर लगाने के लिए सांस पकड़ लेते हैं और थक जाएंगे तुरंत ही, इसलिए रिलैक्स रहने की कोशिश। पूरा बदन आराम में है, मुट्ठी को छोड़कर। मुट्ठी बिल्कुल सख्त और बाकी जबरदस्त। देखो मैं रिलैक्स्ड हूं और ये साबित करने के लिए मैं रिलैक्स्ड हूं, मैं सीटी बजाऊंगा। आप मत करो, आप बस मतलब समझो। आराम में होते हुए सीटी बजा रहा हूं, पर मेरे मुक्कों में दम है। तो जब कमर घुमाते हुए निशाने को चीरते हुए मारोगे रिलैक्स रहते हुए, आपका पावर काफी बढ़ जाएगा। अब और एक चीज जो आप कर सकते हो ये करते समय, सोचो पावर के बारे में। जब पावर के बारे में सोचोगे, साथ में अब तक जो चीजें बताई वो सब भी करोगे, घुमाव, आराम, आपके पंचेस काफी जोरदार हो जाएंगे। अब आखिरी चीज, ये है बड़ा राज, ये है मूवमेंट। अगर पंच के साथ मूव करोगे पावर बढ़ेगा, वजन का जोर पंच का पावर बढ़ाएगा। मैं इसके साथ हिला, हम बस खड़े होके भी पावर ला सकते हैं, काफी पावर। पर जब मैं स्टेप करूं और हाथ और पैर साथ चलाऊं, आपको मिलने लगता है नॉकआउट पावर। तो ऐसे होते हुए स्टेप करो, देखो अच्छे से, आप देख सकते हो ये बैग कितना हिल रहा है। ये है हर स्ट्रेट पंच की बात। जो घुमाने वाले होते हैं उसमें पैर जमाओ फिर तानो, करके देखो और फर्क देखो। क्या आपको करना है पंच तेजी में? यहां क्लिक करके ये drills देखो जिनसे आपको बहुत मदद होगी। देखने के लिए शुक्रिया।